Hi everyone, I am advocate Sapna Kaushik और आज हम बात करने वाले हैं कि अगर आप अपने लोन की EMI टाइम पर नहीं पे कर पाते हैं तो क्या हो सकता है। अक्सर लोगों का ये सवाल आता है कि अगर टाइम पर लोन की EMI नहीं पे कर पाए तो क्या होगा। अगर आप लोन की EMI नहीं पे कर पाते हैं तो क्या होगा, आज हम इस वीडियो में आपको बताएँगे। लेकिन उससे पहले एक और इम्पॉर्टेंट बात कि अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम आपको ऐसे ही लीगल अपडेट्स दे सकें। सभी लोग जानते हैं कि अगर आप लोन की EMI टाइम पर नहीं पे कर पाते हैं तो आपकी क्रेडिट वर्थनेस कम हो जाती है, यानी कि आपको फ्यूचर में लोन नहीं मिलेगा या अगर मिलेगा तो आपको इंटरेस्ट रेट ज़्यादा पे करना पड़ेगा। अगर किसी को लोन जिसका सिबिल स्कोर अच्छा है उसको 7.5 पे मिलेगा तो हो सकता है आपको 8.5, 9, 10, डिपेंड करता है कि आपका सिबिल स्कोर कितना खराब है, उसके बेसिस पे आपका इंटरेस्ट रेट बढ़ जाता है। अगर आप अपने लोन को टाइम पर नहीं पे कर पाते हैं तो आपका सिबिल स्कोर कम हो जाता है। 750 का सिबिल स्कोर अच्छा माना जाता है अगर आप अपनी लोन की EMI टाइम पर नहीं पे कर पाते हैं। मान लीजिए अगर आपने अपने लोन की एक भी EMI मिस कर दी या टाइम पर नहीं पे की तो आपकी का जो क्रेडिट स्कोर है, सिबिल स्कोर जिसे हम कहते हैं, वो हो सकता है 50 टू 70 पॉइंट से कम हो जाए। तो हमेशा कोशिश करें कि लोन की EMI टाइम पर पे करें, वरना आपका सिबिल स्कोर कम हो सकता है। इसके अलावा जो बैंक होते हैं, लेंडर्स होते हैं, उनके रिकवरी एजेंट्स आपको कॉल कर कर या मैसेज कर कर परेशान कर सकते हैं, आपके घर आकर भी आपको परेशान कर सकते हैं, वो रिकवरी के लिए आपके पास आ सकते हैं। तो सबसे पहले सिबिल स्कोर खराब होता है, रिकवरी एजेंट्स आपके पास आ सकते हैं। इसके अलावा लेंडर भी आपके ऊपर recovery suit, civil suit file कर सकते हैं ताकि वो अपना पैसा आपसे रिकवर कर सके। ये सारे नुकसान तो सभी लोग जानते हैं कि अगर ऐसा हुआ, अगर आप अपने लोन की EMI पे नहीं कर पाए तो सिबिल स्कोर खराब होगा, कलेक्शन एजेंट्स आपके पीछे पड़ सकते हैं और आपके अगेंस्ट सूट भी फाइल किया जा सकता है। लेकिन अब कर क्या सकते हैं, आपके पास क्या रेमेडी बचती है, आप क्या कर सकते हैं अगर आप अपनी लोन की EMI टाइम पर नहीं पे कर पाए हैं। तो सबसे पहले तो आप बिल्कुल भी पैनिक ना करें, क्योंकि ये कोई क्राइम नहीं है, ये एक सिविल रॉन्ग है। इसके अगेंस्ट कोई एफआईआर नहीं होगी, सिर्फ सिविल सूट फाइल हो सकता है, रिकवरी सूट जिसे हम कहते हैं वो फाइल होगा। कलेक्शन एजेंट्स आपसे पैसा तो मांग सकते हैं, रिकवरी एजेंट्स जो होते हैं आपके पास आके रिकवरी के लिए बोल सकते हैं कि सर आप अपना पेमेंट कर दीजिए, आपका पेमेंट ड्यू है, लेकिन वो आपको हैरेस नहीं कर सकते। ऐसा नहीं है कि वो दिन में सौ सौ कॉल आपको करें या आपकी बेइज्जती करें या आपको गाली दें या आपके घर में घुसाएं, वो ऐसा नहीं कर सकते। अगर वो ऐसा करते हैं तो आप सौ नंबर पर फ़ोन कर सकते हैं।
कोशिश करें कि आप अपने बैंक से या लेंडर से जिसने आपने पैसा उधार लिया है उससे बात करें। कोशिश करें कि आपके पास अगर थोड़े भी पेमेंट आप कर सकते हैं तो आप पार्ट पेमेंट करें। उनको अपनी सिचुएशन क्लियर करें कि आप क्यों अपनी EMI टाइम पर नहीं पे कर पा रहे हैं। कोशिश करें कि पार्ट पेमेंट कर दें, EMI से थोड़ा ब्रेक ले लें, उनसे कहें कि आपको थोड़े टाइम के लिए EMI ना देने के लिए आप उनसे रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि आपको थोड़ा टाइम दे दें पेमेंट के लिए। इसके अलावा आप रीफाइनेंस करवा सकते हैं, उनसे अरेंजमेंट कर सकते हैं कि आपका टेन्योर बढ़ा दें और EMI का अमाउंट कम कर दें। और अगर ऐसा नहीं होता, रिकवरी एजेंट्स आपको फिर भी परेशान करते हैं, तो आपके पास है कि आप 100 नंबर पर फ़ोन कर सकते हैं, पुलिस में जाके कंप्लेंट कर सकते हैं, रिकवरी एजेंट्स के खिलाफ बैंक में कंप्लेंट कर सकते हैं, बैंकिंग ओम्बड्समैन को कंप्लेंट कर सकते हैं। और अगर फिर भी आपकी कहीं सुनवाई नहीं होती तो आप एसएसपी के पास अपनी लिखित कंप्लेंट दे सकते हैं, वहाँ पर एफआईआर हो जाएगी रिकवरी एजेंट्स के अगेंस्ट, वो अगर वो आपको हैरेस करते हैं, आपके घर में घुसाते हैं, गाली गलौज देते हैं, या फिर आप उनके खिलाफ भी एक सौ छप्पन तीन सीआरपीसी के अंदर मजिस्ट्रेट के पास कंप्लेंट दे सकते हैं और उनकी एफआईआर के लिए रिक्वेस्ट कर सकते हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा और आप किन और मुद्दों पर वीडियोस चाहते हैं, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताएं।